दोस्तों एक बार फिर आपका स्वागत है विबनन्दा ने आपके अपनी यूटूब चैनल आरेन इस्टूट लहाबाद में हैं दोस्तों तमनिल पर देख पा रहे हैं UPSI 9534 बड़ती परिच्छा के संदरोब में एक बड़ी अपडेट आ रही है आप लगातार पूँच रहे हैं कि आखिरकार 9534 का जो मामला है उसका जो नियुक्ति पत्र वितरण समारोह है वो किस तारीक को आयुजद किया जा रहा है नीचे देख पा रहे हैं नियुक्ति पत्र वितरण समारोह 26 फरवरी बिल्कुल हम आप सभी को इंफर्म करना चाहेंगे 9534 मामले के संदरोह में 26 फरवरी यानि कल की डेट में नियुक्ति पत्र वितरण समारोह हो रखा गया है इसके संदरोह में आप पूँच रहे थे कि आखिरकार आवस्यक डाकुमेंट्स क्या क्या हो सकते हैं और ये नियुक्ति पत्र हमें कहा मिलेगा ठेक हैं इस सभी मुद्दोह पर हम चर्चा करेंगे अफिसियल नोटिस आप की बीश में लगी है जो कि बहतरीन तरीके से आप देख पा रहे हैं सभी मुद्दोह पर हम चर्चा करेंगे एक निवेदन आप सभी से करना चाहूंगा की चैनल पर पहले बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर करेंगे चलिए सबसे पहले हम आपको इस अपडेट से रूबरू कराते हैं जो इसके संदरों में निकल कर आ रहे हैं आप देख पा रहे हैं निस्पक्ष एवं पाड़दर्सी चैनल प्रक्रिया के अंतरगत उत्तर प्रदेश पुलिस भड़ती एवं प्रोनत बोर्ड द्वारा चैनल नौजार पच्पन उपनरिक्षक नागरिक पुलिस प्लाटून कमंडर पेसी एवं आगनिश्चमन दु कितनी पाड़दर्सिता बरती गई है इसके जिम्मेदार आप खुद हैं अगर कहा जाए इस जीर से आप पहले से वाकिव हैं यहां देखें आपके बीच में दिनांग का विवरण दिया जा रहा है 26 फरवरी यानि कल की डेट में प्रातह 10 वजे से अस्थान आप देख पा साद मौरिया मानने उपमुक्य मंत्री जी है ब्रजेस पाठक जी उपमुक्य मंत्री और अगर बात करें हम स्री सुरेश कुमार खन्ना मानने मंत्री वित एवं संसदी कारे उतर प्रदेश इन सभी की गरिमा मय उपस्थिती में आप सभी का 26 फरवरी यानि कल की डेट में प्राता 10 बजे से नियुक्ति पत्र वित्रन समारो हो रखा गया है ठीक है और इसमें आप मूँच रहे थे कि इसके लिए आवस्यक डॉक्मेंट्स क्या क्या हो सकते हैं तो अगर हम बात करें आवस्यक डॉक्मेंट्स की उपर हमने आपके बेश में वीडियो प्रवाइड किया है बार-बार इस पर वीडियो हम आपको नहीं बनाएंगे नहीं इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे ठीक है सिर्फ और सिर्फ हमारे बकाने का मुक्सद था 26 परवरी प्राता 10 बजे से अस्थान हमने आपको बताया कि कहां पर आपका जो नियुक्ति पत्र वित्रन सम थैंक्स धन्यवाद